बेशक बॉर्डर पर भारत पाकिस्तानी की रिष्टों में कडवाहट है। आम का दाम आम आदमी की पहुंच से बाहर है फिर भी इसकी डिमांड बनी हुई है। इस चौसा आम के प्रती लोगों की दीवान की जायस भी है। फल विक्रेता सुभाज चन ने बताया कि मुलतान पाकिस्तान आम को लोग काफी पसंद कर रहे हैं और यह आम हाथों हाथ बिक रहा है। उनने बताया कि आम का सेसन आफ होने के बापतुत भी इस आम की काफी डिमांड है। आम मुलतान से, चौशा आम है यह बहुत डिमांड है इसकी नहां पर, बीदबूर में, तिजाब में, माचल में सारे में डिमांड बहुत है। और बिक रहा हाथ को आता है। अब एक सिर्वेगल बिक रहा है। आम हर फिए देते हैं और अच्छी विक्रियोती है। इसके नहां आए आम तो दूसरे से लोग डिमांड करते हैं आम गया नहीं आपने, क्या बात है। इसलिए आम को माना पड़ता है। अधारी रहाता है लेकर अभी सिर्वेगल नहीं होता। इसलिए आपको दूसरे आता है और बहार के फ्रूुट आते हैं। और आवोकोर्ड़ा और पलंप भी इनली से आता है। वहीं लोगों का कहना है कि ये आम बहुत ही स्वादिस्थ है और हिमाजल में मिलने वाले आमों से अलग है उनने बताया कि ये आम साइस में भी बड़ा है गौरतलवे के अगस्थ महीने में मुलतान के आम की सप्लाई शुरू हो जाती है और करीब 20 सितंबर माह तक इसका सेजन बना रहता है ऐसे में इनकी सप्लाई यहां आती है अब मुलतान का आम स्वाद चर्चा और रेट में सुल्तान बन गया है पाकिस्तानी चौसा किसम के इस आम की जम कर खरीदारी की जा रही है इसके साथ ही आफ सिजन फर भी हमिरपुर की मार्केट में अपनी धाक चमाए हुए है सहारन पुर बंगलूर का खरवुजा भी लोगों को काफी पसंदा रहा है कैलिफॉनिया का अंगूर थाईलैंड का अमरूद भी लोगों को अपना सौद दे रहा है ये सबी आफ सिजन फर शेहर में धडले से भी करें हैं जिसके अलाबा हिमाचल व किश्मीर के सेब ने भी मार्केट में अपनी पहचान बनाई है